अस्सलाम वालेकुम everyone, hope you all are doing well. तो जैसे कि सबने जो है वो ईद की तैयारियाँ करनी होंगी, कर ली होंगी। आज चाँद रात है तो सबकी जो प्रिपरेशंस हैं वो भी जो है वो अरूज पे होंगी। मैंने दो दिन पहले ये वाली प्रिपरेशंस कर ली थी। सबसे पहले मैं करने लगी हूँ pedicure, क्योंकि अपने फेस के साथ साथ अपने पैरों की जो है ना वो भी सफाई बहुत ज़रूरी होती है, तभी तो वो जूते पहने में अच्छे लगेंगे। तो पानी लिया है मैंने, इसमें मैंने डाला है नमक, लेमन और डाला है मैंने body wash and that's it. आप चाहें तो सर्फ वगैरह पीटीसी कुछ भी डाल सकते हैं, तो मैं यही चीज़ें डालती हूँ बस। उसके बाद आपने टूथब्रश ले लेना है अपना कोई भी पुराना, उससे अपने जो नेल्स के जो साइड एरियाज़ हैं ना, ये देखिए कितने ब्लैक ब्लैक हुए हुए हैं, इनको जो है ना वो अच्छे तरीके से वॉश करना है, अच्छे तरीके से रब करना है सारे नेल्स के इर्द गिर्द, पाँव की जो एड़ियाँ हैं। और ये वाली जो टूल किट में मतलब मैंने काफ़ी दफ़ा दिखाई हुई है, एक दफ़ा ले लें, लाइफ टाइम इन्वेस्टमेंट है, उससे काफ़ी अच्छी जो है ना वो सफाई हो जाती है। अब ये जो ऐसी जो मतलब होती है ना ये आइटम्स, इससे जो है ना वो पैरों की नोक्स वगैरह जो है ना उसकी सफाई बहुत अच्छे से हो जाती है। यहाँ मेरे पैर बहुत अच्छे से साफ़, नीट एंड क्लीन हो गए थे। उसके बाद मैं करने लगी थी फेशियल। ये I R का फेशियल है जो कि मैंने इंस्टाग्राम से ऑर्डर किया था। तो फेशियल के जो है वो छः से सात स्टेप होते हैं, आपको पता है। इसमें ब्लीच होती है, इसमें जो है वो स्क्रब होता है। आपके पास फेशियल नहीं है, डिफरेंट चीज़ें होंगी, आप उससे भी कर सकते हैं। मेन चीज़ जो है वो आपने क्लिनजिंग करनी है, ठीक है। उसके बाद स्क्रबिंग करनी है और आपने जो है वो स्किन पॉलिश कर लेनी है, ब्लीच कर लेनी है, वट जो भी आप करना चाहें। यहाँ पर मेरे पास जो है ये डर्मा की पड़ी हुई है और बी क्यूट की पड़ी हुई है स्किन पॉलिश, ठीक है। तो मैंने ये वाली की है। इसके अंदर आपने जो है वो टू वॉल्यूम ऐड करनी है लिक्विड के, वन वॉल्यूम ऐड करना है पाउडर का, और साथ मैंने इसमें थोड़ा सा शाइनर ऐड किया है, थोड़ा सा सूथिंग लोशन ऐड किया है, और जो है वो इसमें मैंने एक वाइटनिंग कैप्सूल ऐड किया है एंड that's it. उसको अच्छे तरीके से जो है वो मिक्सअप करना है, फेस पे लगा लेना है पंद्रह से पंद्रह मिनट के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा मैं लगाती हूँ दस से पंद्रह मिनट इनफ है। उसके बाद आपने अपना फेस वॉश करना है। उसके बाद आपने चा, चाहें तो कोई मास्क लगा लें मिनरल कूलिंग इफ़ेक्ट वाला, ताकि आपका जो फेस अच्छे से सेट हो जाए। उसके बाद अब आप देखें हमारी manicure pedicure भी हो गया, हमारा फेस क्लीन भी हो गया। अब जो पार्ट है ना ये आपके फेस को फेशियल हेयर्स रिमूव करने के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर नहीं करेंगे आपका मेकअप स्मूथ नहीं होगा। जब आप अपने हेयर्स रिमूव करेंगे ना, आप अपनी स्किन का टेक्सचर देखना कितना जो है ना वो खिल के निखर के सामने आएगा। तो ये एपिलेटर है, ये मेरी सिस्टर यूज़ करके गई थी। आप ये देखें इसके कैसे ये बाल लगे हुए हैं यहाँ पे, उसने अपने मतलब आर्म्स वगैरह की थी क्लीन। तो ये फाइव इन वन है, फेस वाला इसमें अलग है, आप उसके साथ भी कर सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है नो प्रॉब्लम, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। आपने सिंपल जो है वो टिंकल रेज़र लेनी है, टिंकल रेज़र से कर लेना। लेकिन इससे आपने ये ख्याल रखना है कि आपका जो फेस है ना अच्छे तरीके से आपने मॉइस्चराइज़ करना है। कोई भी सीरम लगा लें, ऑयल लगा लें, मॉइस्चराइज़र लगा लें। उसके बाद आपने जो है अपने फेस को शेव करना है। कैसे करना है, बालों की ऑपोजिट डायरेक्शन पे नहीं करना, जैसे बालों की डायरेक्शन है उसी डायरेक्शन में आपने टिंकल रेज़र को जो है वो यूज़ करना है। और अपने जो सारे हेयर्स है ना उनको रिमूव कर लेना है। ये बहुत बेस्ट चीज़ है। अगर आपके पास कोई भी एपिलेटर या कोई भी ऐसी मतलब जो है वो किट नहीं है तो आप टिंकल रेज़र यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपने अब सारी चीज़ें हो गई, अब रह गई हैं ब्लैक हेड की बारी। वाइट हेड्स blackheads होते हैं, आपने अपने नोज़ के जो ऊपर है ना इसको लगा लेना है। जैसे ये मैंने पिक्चर शेयर की है उसके ऊपर आपने कोई भी शॉपर ले लेना है, वो लगा लेना है। फिर आपने क्या करना है, ऊपर थोड़ा सा गर्म कपड़ा कर लेना है, पानी के साथ कर लें कैसे भी, मतलब थोड़ी सी हीट देनी है उसको ताकि पोर्स जो है वो अच्छे से खुल जाए। और फिर उसके बाद आप ये कॉटन बड यूज़ कर लें प्रेस करने के लिए, या ये वाली पिन यूज़ कर लें। उसके बाद हमारी ईद की तैयारी में जो होती है वो सामान मंगवाना बहुत ज़रूरी होता है। सामान होगा तो हम कुछ पका सकेंगे ताकि एंड टाइम पे हमें जो है वो कोई प्रॉब्लम ना हो। अपनी लिस्ट वगैरह भी मंगा लें, तो मैंने कहा चलो मैं आपको ये भी दिखा देती हूँ। उसके बाद अब आप देखें हमारा फेशियल हेयर्स भी रिमूव हो गया, सब कुछ हो गया। अब आप आ गई है आपके अपर लिप्स की बारी। अपर लिप्स के लिए मैं हमेशा थ्रेड को प्रेफर करती हूँ क्योंकि इससे बहुत अच्छे हो जाते हैं। टिंगल रेज़र वगैरह यूज़ नहीं करती क्योंकि अपर लिप्स के बाल थोड़े से हार्ड होते हैं तो मुझे लगता है कि शायद थोड़े से हार्ड आ जाते हैं। तो मैं जो है यहाँ पर थ्रेड यूज़ करती हूँ। आपने जो है वो अपने अपर लिप्स खुद करने हैं, खुद कर लें, पार्लर से करवाने हैं पार्लर से करवा लें, नहीं है तो आप वैक्स स्ट्रिप्स मिलती हैं अपर लिप्स के लिए, आप लोग वो भी यूज़ कर सकते हैं। वो मुझे पर्सनली सूट नहीं करती, निशान पड़ जाते हैं। उसके बाद अपनी ईद की तैयारियों में अपने कपड़े वगैरह प्रेस करके इलास्टिक डाल के पूरे करके जो है वो हैंग कर लें ताकि आपको ईद वाले दिन जो है वो कोई भी मसला ना हो। तो last but not the least, अगर कोई हेयर मास्क लगाना है आपने, हेयर मास्क में दही, एलोवेरा, अंडा, वट एवर कुछ भी आपने लगाना है आप ज़रूर लगाएं, बालों को भी अच्छा करें। I hope कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अल्लाह हाफिज़। ये हो गया जी ईद की प्रिपरेशंस का व्लॉग। चांद रात का व्लॉग जो है वो मैं रात को रिकॉर्ड करूँगी, जिसमें मीठा बनाना और जो है वो मेहंदी लगवाना वगैरह ई सब काम होंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, अल्लाह हाफिज़।